मेरा नाम पुजयराय है और हम आपको बता रहे हैं कि ये सुन्दर सी पट्टी अप कैसी बनी हुई है तो इसी तरीके से बनेगा और ये हमें ऐसी ही बनाना है तो हमने राउंड राउंड पहले कर लिया है तो हमने तीन कलर के राउंड राउंड करने के बांद फिर हमने इसमें एक में बांद लेना है एक में बांदने के बाद एक ही में बांद लेंगे इस तरीके से इस तरीके स आप तीन कलर का ही बनाएंगे तो चोटी बनाने में आसानी होगी और खुब सूरत भी लगेगी, देखेए इस तरीके से जैसे कि हम बालों में चोटी बनाते हैं, इसी तरीके से हमने पूरी पटी को चोटी में बना लेना है, और आप ध्यान रखें कि आपको तीन फिट का ब तो इसी तरीके से हमने बनानी के बाद फिसके किनारी में हमने डिजाइन बनाना है डिजाइन आप किसी भी कलर का बना सकते हो जो आपको अच्छा लगी तो मैंने ये कलर लिया हुआ है इसी तरीके से जैसे कि हमने पिछले कई सारी केट में और पट्टियों में बताया इसे बनाना है, इसे हमने चार बारी बनाया है, चार चार बारी आपको भी बनाना है, तो यह कुप सूरत लगेगा, इसे तरीके से आप बनाते जाएंगे, तो आपकी बट्टी तैयार हो जाएगी, देखे इस तरीके से, यही सेम प्रोसेस हमें बनाते जाना है, और देन, यह देखे इस तरीके से ऐसे ही आप बनाते जाएंगे तो ये उलजरी वाला भी नहीं है और जल्दी बनता है ये पट्टी इसलिए हम बना कर डालना है टाइम की बचत होती है और बहुत अबसूरत भी लगती है सो हमारे चैनल को प्लीज सस्क्राइब करें इसकी बाद वाला वीडियो बहुत ही अबसूरत है जो कि हम से कई लोगे नहीं पूछा कि आप पैपीन का गेट क्यों नहीं डालती हो सो ये उसी की पट्टी के लिए है अगर आप चाहते हो कि आप भी बनाओ को अबसूरत गेट तो प्लीज हमारे चैनल को स्सक्राइब करें लाइक, कमेंट करना ना भूलें स्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन जरूर दबा दे ताकि आपको नोटिफिकेशन हमारी मिलती है तो इसी तरी के से आपको बनाना है दोनो तरफ दोनो तरफ बनानी के बात आप देख सकते हो, यह कितना प्रिटी लग रहा है एंड देखेश से ऐसे मेही सारी बनानी है हमें कोई भी मैनत नहीं है अगर आपको समझ भी नहीं आ रहा है फिर से देखिए, ध्यान से देखिए वाव, देखेए, कितनी गुशूरत लग रही है तो, थेंक यू फॉर वाचिं मैं वीडियो बाबाई